Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं Anubha और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं dahi wale aloo की रेसिपी। ये जो dahi wale aalu है, ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं और बहुत कम मसाले में ये बनकर तैयार होते हैं। सो इसके लिए मैंने लिए हैं दो उबले हुए आलू और एक प्याज। तो आलू को अच्छे से हम छील लेंगे और फिर कट करेंगे। आप उबले आलू की जगह कच्चे आलू भी ले सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। मैंने इसलिए नहीं लिए थे कच्चे आलू क्योंकि कच्चे आलू को थोड़ा सा तलने में ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो उबले हुए आलू थे तो मैंने उन्हें भी आ, तला है, लेकिन आ, थोड़ा कम टाइम लगा है। और कभी आ, जल्दी सब्ज़ी बनानी हो तो आप कच्चे आलू से भी ही बनाएं। तो अब हम लेंगे एक बोल, उसमें डालेंगे दही। तो ये आलू मैं चार लोगों के लिए बना रही हूँ। सो इसमें थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। सो हल्दी ऐड करेंगे, थोड़ी धनिया पाउडर ऐड करेंगे, लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और हल्का सा बिल्कुल थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके रख देंगे, जिससे कि जो दही में मसाले हैं वो मिल जाए और मसाले का फ्लेवर आ जाए। तो ये काम आपको पहले करना है, आलू को फ्राई करने से पहले। सो अच्छे से मिला लेंगे जिससे इसमें एक भी लम्स ना रह जाए। और अब हम गैस की तरफ चलेंगे। सो एक पैन ले लिया है, पैन में ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने के बाद हम इसमें डालेंगे आलू। सबसे पहले क्योंकि हम आलू फ्राई करेंगे, सो आलू फ्राई करते टाइम पे आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आप जैसे ही आलूओं को डालेंगे, आलू डालने के बाद आप इसे एक से दो मिनट तक बिल्कुल भी टच ना करें, नहीं तो ये फैल जाएंगे, बिखर जाएंगे। सो जब ये नीचे से थोड़ा बेस बन जाएगा इनका, इसके बाद ही आप इन्हें पलटें तो आलू हमारे बिल्कुल भी नहीं फैलेंगे क्योंकि उबले हुए आलू हैं। इस चीज़ का ध्यान रखना है। और हम आ, जो मेटल उसका पैन यूज़ कर रहे हैं, ना कि नॉन स्टिक, तो ध्यान रखिएगा आप ये चीज़। सो आलू को अच्छे से हम तलेंगे और आलू को हमें एकदम डार्क ब्राउन नहीं करना है या एकदम ब्राउन नहीं करना है, बल बस थोड़ा सा इनका कलर चेंज हो जाए और हल्के से गोल्डन हो जाए तब तक हम इन्हें तलते रहेंगे। और एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखें कि जब भी आप dahi wale aalu बनाएं तो आप जो दही है, दही आप एकदम खट्टा लें क्योंकि इससे बहुत टेस्टी आलू बनते हैं। मैं हमेशा खट्टे आलू आलू बनाती हूँ दही में, तो मुझे खट्टा दही बहुत पसंद है आलू के साथ। आप खट्टा ही लें, कोशिश करें तो ये बहुत टेस्टी लगते हैं क्योंकि सादा दही में उतना अच्छा टेस्ट नहीं आ पाता है जितना अच्छा खट्टा दही में आता है। तो ये देखिए आलू हमारे तल चुके हैं। अब हम आलू को निकाल लेंगे। बस हमें इतना ही इनको फ्राई करना है, इससे ज़्यादा इनका कलर चेंज नहीं करना है। तो सारे आलू निकाल लेंगे। आलू निकालने के बाद अब हम क्या करेंगे कि इसमें डालेंगे थोड़े से जीरे, थोड़ी सी राई और थोड़ी सी हींग और प्याज डाल देंगे। इसके बाद प्याज डालने के बाद अच्छे से हम प्याज को कलर चेंज हो जाने तक भूनेंगे। तो इसको भी हमें एकदम डार्क नहीं करना है और अब हम डालेंगे इसमें हरी मिर्च। तो हरी मिर्च मैं बाद में इसलिए डालती हूँ जिससे कि हरी मिर्च का कलर चेंज ना हो। और अब हम इसमें जो हमारा बैटर था उसको डाल देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे, याद रखें। और जितना हमने बैटर लिया था, बनाया था घोल, उतना ही हम इसमें पानी मिला देंगे। अब हम इसको अच्छे से मिला के पकाएँगे। सो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि इसमें पानी उतना ही डालें जितना आपने दही लिया है और फिर इसे अच्छे से पकाएँ, पकाना है हमें। आपको ये सब्ज़ी एकदम थिक चाहिए, नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। अगर आपको ये सब्ज़ी एकदम थिक चाहिए तो आप इसमें कम पानी डालें, लेकिन आप अगर इसमें जस्ट डबल पानी डालेंगे तो सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। थोड़ा सा मैंने इसमें काला नमक भी ऐड किया है। अब हम इसे पकने देंगे। सो दही में थोड़ा उबाल आने देंगे। देखिए उबाल आ रहा है सब्ज़ी में। एक सूखी हुई लाल मिर्च डाल दी है क्योंकि मुझे लाल मिर्च बहुत पसंद है। सो सूखी हुई लाल मिर्च डाल दी है। सब्ज़ी को पकने देंगे और इसमें थोड़े से मैं चिली फ्लेक्स भी मिलाऊँगी। आलू मिला दिए हैं जो आलू हमने तले थे। अब इसके बाद हम इसमें थोड़े से चिली फ्लेक्स डाल देंगे और पकने देंगे सब्ज़ी को। सो हमें सब्ज़ी को जो है dahi wale aalu को सिर्फ पाँच मिनट पकाना है। पाँच मिनट से ज़्यादा हम इसे नहीं पकाएँगे, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। और हाँ, पकाएँ ज़रूर, जिससे कि जो सब्ज़ी है वो कच्ची ना रह जाए। नहीं तो कई बार एक्चुअली दही जो होता है, दही में टेस्ट ख़राब नहीं लगता, लेकिन मसाले पड़ने के बाद जब इसमें ये हल्दी और धनिया मसाले ये सब पड़ता है तेल, तो उसको पका लेना चाहिए, नहीं तो हल्का सा कच्चापन लगता रहता है सब्ज़ी में। सो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है सब्ज़ी बनाते टाइम पे। ये देखिए सब्ज़ी हमारी पक रही है, उबाल आ रहा है। मैं आपको इसलिए पूरा दिखाऊंगी जिससे आपको समझ में आए कि दही को हमें किस स्टेज तक कुक करना है। कई बार दही क्या होता है, जैसे आप आंच में डालते हैं तो दही फट जाता है। तो अगर आप इस तरीके से मैंने बनाना बताया है तो आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपका दही बिल्कुल भी नहीं फटेगा। तो ये देखिए अच्छे से हमें इसे पकाना है। देखिए दही हमारा बिल्कुल भी नहीं फटा और ये आलू भी हमारे इसके साथ बिल्कुल अच्छे से कुक हो गए हैं। जब आप आलू को फ्राई करें तो आप एकदम उसे बिल्कुल फ्राई ना कर लें, हल्की सी कसर बाकी रहने दें दस परसेंट, जिससे कि क्या है कि वो आलू जब आप दही के साथ उबालेंगे तो वो अच्छे से उबल जाएंगे। सो पानी जितना मैंने डाला था आप ये देख सकते होंगे कढ़ाई के चारों तरफ से कि पहले कढ़ाई जो हमारी सब्ज़ी थी वो थोड़ा ऊपर तक थी, पकने की वजह से वो थोड़ी सी कम हो गई है। तो हमें ये प्रोसेस फॉलो करना ही है सब्ज़ी बनाते टाइम पे। और dahi wale aalu को आप सर्व करेंगे पराठे के साथ, रोटी के साथ, और इसके बाद आप इसे राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। पहले मैं ये राइस के साथ नहीं खाती थी, पर मैंने रिसेंटली ट्राई किया, मुझे बहुत अच्छी लगी ये सब्ज़ी। और देखिए आलू हमारे कुक हो चुके हैं, आलू में सब्ज़ी का बढ़िया सा टेक्सचर आ चुका है। अब हम क्या करेंगे कि गैस को बंद कर देंगे। ज़्यादा देर तक हम नहीं पकाएँगे सब्ज़ी को, क्योंकि हमारी सब्ज़ी एक का एक चौथाई भाग कम हो गया है पकते हुए। सो इससे ज़्यादा हमें नहीं पकानी है सब्ज़ी को। इसे हरी धनिया से गार्निश करेंगे और फिर इसे सर्व करेंगे। सो I hope आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो please like, share and subscribe कीजिए। बाय।